हेलो दोस्तों, स्टडी विद कॉन्सेप्ट के इस स्टडी प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है और साथ ही स्वागत है हमारे इस महा-सीरीज में। क्लास सिक्स से History NCERT के श्रृंखला में आगे बढ़ते हुए आज का जो हमारा टॉपिक है वो है अशोक एक अनोखा सम्राट जिसने युद्ध का त्याग किया। ये अध्याय आठ है। तो ये एक छोटी सी कहानी है, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। बाकी हम सीधे आते हैं इस पर। एक बहुत बड़ा राज्य एक साम्राज्य में कैसे परिवर्तित हुआ या एक बहुत बड़े राज्य को साम्राज्य क्यों कहा गया, उसके बारे में देखते हैं। तो हम जिन शेरों के चित्र रुपयों पैसों पर देखते हैं उनका एक लंबा इतिहास है। उन्हें पत्थरों को काट कर बनाया गया और फिर उन्हें सारनाथ में एक विशाल स्तंभ पर स्थापित किया गया था। तो यहाँ से आपको दो चीज़ें याद करनी है। सबसे पहले तो ये कि ये जो विशाल स्तंभ है ये किसके बारे में बात कर रहा है, तो ये जो यहाँ पर विशाल स्तंभ दिया है ये है अशोक स्तंभ। अशोक स्तंभ। और ये कहाँ पर स्थापित है, तो ये है सारनाथ में, ये सारनाथ में है। तो ये लोकेशन आप लोग ध्यान दीजिएगा कि ये कहाँ पर है। इसको आप यहाँ पर कला एवं संस्कृति में भी यूज कर सकते हैं। कला एवं संस्कृति में पूछता है तो मौर्यकालीन कला एवं संस्कृति में भी इसको आप आराम से यूज कर सकते हैं, संस्कृति में यूज कर सकते हैं आप। क्वेश्चन आपसे ये भी पूछ सकता है कि मौर्यकालीन कला एवं संस्कृति की विशेषता बताइए। तो आप दो चार ऐसी चीज़ों को लेकर के अगर चलेंगे, छोटे छोटे चीज़ों को आराम से आप विशेषता बता जाएंगे। जैसे कि इसमें अगर बताना हो अशोक स्तंभ का अगर आप एग्जाम्पल दे रहे हैं तो अशोक स्तंभ में इसमें सबसे पहले तो इसकी विशेषता क्या है कि भारत ने भारत ने अशोक स्तंभ को अशोक स्तंभ को राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में अपनाया है, राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में अपनाया है अपनाया है। एक तो ये आप लिख सकते हैं। दूसरा आप आप लिख सकते हैं कि अशोक स्तंभ के अशोक स्तंभ के निचले भाग में निचले भाग में स्थित चक्र को चक्र को भारतीय तिरंगे भारतीय तिरंगे के मध्य भाग में रखा गया है। ये अपने तिरंगे में रखा गया है, मध्य भाग में इसको हम देख सकते हैं। फिर है कि इन शेरों के बारे में भी आप देख सकते हैं, चार चार शेर हैं इसमें, चारों दिशाओं में, एक पीछे है। तो आप यहाँ पर ये भी लिख सकते हैं कि चार दिशाओं में, चार दिशाओं में दिशाओं में दहाड़ते दहाड़ते हुए सिंह सिंह धम्म चक्र प्रवर्तन, धर्म चक्र परिवर्तन के लिए धर्म चक्र प्रवर्तन के रूप में, के रूप में दृष्टिमान है दृष्टिमान है। और इन चारों दिशाओं में शेरों को जो दिखाया गया है, सिंह को जो दिखाया गया है, इसकी तुलना इससे भी की गई है कि जो बुद्ध भिक्षु थे, जो बुद्ध भिक्षु थे, वो चारों दिशाओं में जा कर के लोक कल्याण, यहाँ पर मैं लिख देती हूँ, बौद्ध भिक्षु बौद्ध भिक्षु चारों दिशाओं में जाकर लोगों के हितों हेतु लोक कल्याण, फिर आप ये शांति, यहाँ पर सुख शांति पर, सुख शांति पर बल दिया बल दिया। ऐसा कहा गया है कि बौद्ध भिक्षु जो थे वो चारों दिशाओं में, इन चारों का मतलब ये है, चारों शेरों का मतलब ये है कि चारों दिशाओं में जा कर के लोगों के कल्याण हेतु, सुख शांति हेतु प्रचार प्रसार करना। तो इस तरीके से आप कला एवं संस्कृति में आपको कुछ भी नहीं याद है, बस आपको ये याद है कि हाँ ये चित्र कैसा था, तो इससे भी आप काफ़ी हद तक चीज़ों को कर ले जाएंगे। तो इसको एक बार आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा, क्योंकि क्वेश्चन बन भी सकता है, क्योंकि करंट में भी रहा है, विवाद भी रहा है। क्योंकि आप लोगों को पता है कि जो नए संसद भवन की छत पर अशोक स्तंभ बनाया गया है, उसको लेकर के काफ़ी प्रतिक्रियाएं व्यक्त की गई हैं लोगों के द्वारा कि वो जो शेर है उसमें जिस शेर को दर्शाया गया है उसका मुंह बहुत ज़्यादा खुला हुआ है और वो देखने में भयानक लग रहा है। तो ये शांति के प्रतीक के रूप में उसको बिल्कुल भी लोगों का कहना है कि शांति के प्रतीक के रूप में बिल्कुल भी वो दिख नहीं रहा है। तो एक बार आप लोग देख लीजिएगा, जैसे कि मैं यहाँ पर अगर गूगल से निकाल के दिखाऊँ आपको, ये देखिए, ये बोला जा रहा है कि इसका मुंह जो है काफ़ी गुस्से वाला दिखाया गया है, गुस्से में दहाड़ते हुए दिखाया गया है, जबकि अशोक स्तंभ में ऐसा नहीं है। तो इसके लेकर, इसको लेकर के काफ़ी विवादित रहा ये अशोक स्तंभ और लोगों का कहना है कि इसमें कोई छेड़छाड़ नहीं हुआ, लेकिन बाकियों का कहना है कि नहीं, इसमें छेड़छाड़ हुआ है और इसके स्वरूप में परिवर्तन कर दिया गया है। तो मे भी क्वेश्चन बन सकता है, तो आप लोग इसको एक बार अच्छे से देख लीजिएगा। फिर आगे देखते हैं कि इतिहास के महानतम राजाओं में से एक अशोक के निर्देश पर इसके जैसे कई स्तंभों और पत्थरों पर अभिलेख उत्कीर्ण किए गए। इसके पहले कि हम यह जानें कि इन अभिलेखों में क्या लिखा है, यह समझने की कोशिश करें कि उनके राज्य को साम्राज्य क्यों कहा जाता। तो ये यहाँ पर एक क्वेश्चन है, अब बन भी बन भी सकता है कि अशोक के राज्य को साम्राज्य क्यों कहा जाता है। अशोक जिस साम्राज्य पर शासन करते थे, अब ये इसका आंसर है कि अशोक जिस साम्राज्य पर शासन करते थे उसकी स्थापना उनके दादा चंद्रगुप्त मौर्य ने लगभग 2300 साल पहले की थी। तो आपको एक फैक्ट यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि यहाँ पर दादा है, यहाँ पर पिता लिख देगा, कुछ भी करके आपको कंफ्यूज कर देगा, यहाँ धीरे से कुछ और डाल देगा। तो आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर ये दादा है, तो इस शब्द को ज़्यादा फोकस करना है। चाणक्य या कौटिल्य नाम के एक बुद्धिमान व्यक्ति ने चंद्रगुप्त की सहायता की थी। अब यहाँ पर एक और फैक्ट है कि चाणक्य का ही नाम था कौटिल्य, और पूछा भी है ये, चाणक्य का ही नाम था कौटिल्य, और ये बहुत बुद्धिमान व्यक्ति थे। तो इन्होंने चंद्रगुप्त की सहायता की। चाणक्य ने कई विचार हमें अर्थशास्त्र नाम की किताब में मिलते हैं। तो यहाँ पर ये चीज़ है कि अर्थशास्त्र किसके द्वारा लिखी गई थी, तो वो चाणक्य के द्वारा या कौटिल्य के द्वारा लिखा गया था। तो यहाँ से ये फैक्ट आप ध्यान रखेंगे। वंश को अभी हम देखेंगे, पहले देख लेते हैं नीचे इसको कि राज्य को साम्राज्य क्यों कहा जाता है, तो उसी का यहाँ पर है कि साम्राज्य में बहुत से नगर थे। अब यहाँ पर दिया है कि साम्राज्य में बहुत से नगर थे, इनमें साम्राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र, उज्जैन और तक्षशिला जैसे नगर प्रमुख थे। अब ये मैपिंग आ गया यहाँ पर। अब mains ऑप्शनल के जो बच्चे हैं, mains में जिनका history ऑप्शनल है, history ऑप्शनल है, वो ध्यान देंगे कि यहाँ पर साम्राज्य की राजधानी, तो मौर्य साम्राज्य की राजधानी नगर पूछ लेगा आपसे। एक है पाटलिपुत्र, एक है उज्जैन और एक है तक्षशिला। तो आपको ये तीनों ध्यान रखनी है और इनके बारे में आपको पॉइंट्स लिख लेने हैं चार से पाँच, और इनका लोकेशन आपको मैप पे आराम से ध्यान से देख लेना है। तक्षशिला उत्तर पश्चिम और मध्य एशिया के लिए आने जाने का मार्ग था। अब ये भी आपका पीटी का क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको घुमा देगा, उत्तर पश्चिम में दक्षिण पश्चिम कर देगा, या ये मध्य एशिया है तो पूर्व कुछ और कर देगा यहाँ पर। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये ज़्यादा लाइन इंपॉर्टेंट है।
दूसरी तरफ उज्जैन उत्तरी भारत से दक्षिणी भारत जाने वाले रास्ते में पड़ता है। अब ये भी देखिए, क्या पता है कि इसका उठा के ऊपर कर दे, इसका नीचे कर दे, तो आपको ये ध्यान रखना है। शायद नगरों में व्यापारी, सरकारी अधिकारी और शिल्पकार रहा करते थे। तो राज्य साम्राज्य क्यों, राज्य को साम्राज्य क्यों कहा जा सकता है? तो आप देख सकते हैं कि जो साम्राज्य था उसमें बहुत सारे नगर होते थे। एक कारण तो आपका ये हो गया कि साम्राज्य में बहुत सारे नगर होते हैं। दूसरा आप ये दिखा सकते हैं कि नगरों में नगरों में व्यापारी, सरकारी अधिकारी और शिल्पकार भी रह, रहते हैं। साम्राज्य के बहुत बड़े क्षेत्रों में किसान और पशुपालकों के गांव बसे हुए थे, यानी कि साम्राज्य में ही गांव, बहुत सारे गांव बसे हुए होते हैं। ये एक कारण ये हो गया। मध्य भारत जैसे इलाकों में ज़्यादातर हिस्सा जंगलों से भरा हुआ था। वहाँ पर लोग फल फूल का संग्रहण और जानवरों का शिकार करके जीविका चलाते थे। तो आपका एक कारण ये भी हो गया कि एक तो व्यापक स्तर पर जंगलों का होना, हरा भरा होना, और वहाँ से लोग अपना जीविका चलाते थे तो वहाँ पर ज़्यादा ज़्यादा लोग रहते होंगे। साम्राज्य के अलग अलग इलाकों में लोग भिन्न भिन्न भाषाएं बोलते थे। वे लोग शायद अलग अलग प्रकार का भोजन करते थे और यहाँ तक कि अलग अलग किस्म की पोशाक पहनते थे। यानी गांव में, गांव सॉरी, राज्य से आपका साम्राज्य कैसे बना, तो आप देख सकते हैं कि साम्राज्य में बहुत सारे संसाधन मौजूद हैं जो लोगों के आजीविका के लिए ज़रूरी होते हैं, आवश्यक होते हैं, वो उपलब्धता वहाँ पर होती है। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर विविधता में एकता देखने को मिल रहा है कि यहाँ पर व्यापारी भी हैं, शिल्पकार भी हैं, अधिकारी भी हैं, कृषक भी हैं और साथ में ही जनजातीय समुदाय है वो भी यहाँ पर है और उनके लिए भी आजीविका के संसाधन उपलब्ध हैं। तो इस तरीके से हम राज्य को साम्राज्य कह सकते हैं। अब राज्य साम्राज्य से कैसे भिन्न है उसको एक बार देख लेते हैं। राज्य साम्राज्य से भिन्न कैसे? तो चूंकि साम्राज्य राज्यों से बड़े होते हैं, वही कारण फिर यहाँ पर आ गया। एक तो ये बड़े होते हैं, उनकी रक्षा के लिए बड़ी सेनाओं की ज़रूरत होती है, जबकि राज्य में ऐसा कुछ भी नहीं है। इसीलिए सम्राटों को राजाओं की तुलना में ज़्यादा संसाधनों की ज़रूरत होती है। और एक चीज़ और यहाँ पर लिख सकते हैं हम कि सम्राट, तो सम्राट भी सम्राट भी कहाँ पर रहते हैं? नगरों में। सम्राट का नगरों में रहना, या कह सकते सम्राट नगरों में रहते हैं, नगरों में रहते। फिर आप लिख सकते हैं कि नगरों में, नगरों की सुरक्षा हेतु अधिकारी, सेना सेना मिलकर काम करते।
मिलकर काम करते। इस प्रकार ये भी भिन्न हो गया। यहाँ पर उपस्थिति मिलकर काम करते ज़्यादा ये सही नहीं हो रहा है। आप लिख सकते हैं सेनाओं की उपस्थिति, नगरों की सुरक्षा हेतु अधिकारी सेनाओं की उपस्थिति, राजा की सुरक्षा हेतु, सुरक्षा हेतु नगरों की किलेबंदी, नगरों की किलेबंदी, किलेबंदी। तो ये सारी चीज़ें राज्य को, राज्य से साम्राज्य को भिन्न बनाती हैं। फिर आगे है कि इसी कारण उन्हें बड़ी संख्या में कर इकट्ठा करने वाले अधिकारियों की ज़रूरत होती थी। तो जाहिर सी बात है जब ज़्यादा संसाधन लगेंगे तो उसके लिए खर्च भी होगा, तो वो खर्च कहाँ से आएगा? तो ऐसे ही कर, कर के माध्यम से इकट्ठा किया जाएगा और कर इकट्ठा करने के लिए राजा स्वयं तो जाएगा नहीं। तो यहाँ पर एक फैक्ट ये भी दे सकते हैं कि कर इकट्ठा करने वाले अधिकारियों की उपस्थिति, एक ये लिख सकते हैं आप। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं राज्य साम्राज्य से कैसे भिन्न। तो इन सारे कारणों के आधार पर हम कह सकते हैं कि राज्य जो है वो साम्राज्य से भिन्न होता है। आगे अगर हम देखें तो साम्राज्य का प्रशासन, ऊपर हमने वंश छोड़ा था उसको देख लेते हैं एक बार। ये रहा वंश। वंश में क्या है कि जब एक ही परिवार के कई सदस्य एक के बाद एक राजा बनते हैं तो उन्हें एक ही वंश का कहा जाता है। मौर्य वंश में तीन महत्वपूर्ण राजा हुए, चंद्रगुप्त, बिंदुसार और बिंदुसार का पुत्र अशोक। ये तीनों महत्वपूर्ण थे। तो कभी-कभी क्या होता है कि UPSC में या स्टेट PCS में क्रम पूछ लेता है, क्रम, और राजाओं का क्रम तो पूछता ही है, कभी-कभी वंशावली भी पूछ लेता है। तो अगर हम मौर्य साम्राज्य की वंशावली देखें, मौर्य साम्राज्य की वंशावली, तो इसमें क्या है, ऊपर का तो सभी को याद रहता है। पहले हम लिख देंगे कि हाँ ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य आए, चंद्रगुप्त मौर्य आए, फिर आए बिंदुसार, बिंदुसार, फिर आए अशोक, अशोक। अब यहाँ तक तो पता रहता है सभी को। उसके बाद तो UPSC भी बहुत चालाक होता है। UPSC जब क्वेश्चन बनाता है, UPSC आयोग भी जब क्वेश्चन बनाती है तो उसको पता रहता है कि बच्चों को ये चीज़ें तो पता ही होंगी, क्रम तो ये पता ही होगा, तो वो नीचे से देना स्टार्ट कर देता है। जैसे कि अगर अशोक के बाद हमने तो आया दशरथ, दशरथ, दशरथ के बाद संप्रति, संप्रति, और संप्रति के बाद सालिसुका, सालीसुका, आप लोगों ने तो नाम भी नहीं सुना होगा सालीसुका का, सालीसुका। फिर आपका देववार्मन, देववार्मन, उसके बाद सतधनवन, सतधनवन, और सतधनवन के बाद बृहदत्त, बृहद्रथ। तो मौर्य साम्राज्य का जो सबसे अंतिम राजा था, जो अंतिम सबसे अंतिम शासक था, वो कौन था? बृहदत्त था। ये भी पूछा गया है कई बार स्टेट PCS में, तो आप ध्यान देंगे। तो यूपी, UPSC क्या करेगी कि यहाँ से उठा करके दे देगी कि मौर्य साम्राज्य के शासकों को क्रमानुसार लगाइए, तो यहाँ से ऐसे ऊपर से नीचे उठा करके दे देगी या नीचे से ऊपर। तो आपको ध्यान रखना है, यहाँ तक तो आपको याद है, चलो यहाँ तक याद है आपको, बट इन नामों को आप ध्यान से देख लेंगे एक बार। अब ये ऑप्शनल वालों के लिए है, ये इन स्थानों को एक बार देख लेंगे। यहाँ पर जो दिया गया है महत्वपूर्ण नगर और ये अभिलेख कहाँ कहाँ से प्राप्त हुए हैं, इसको आप ध्यान से देख लेंगे एक बार और इसके बारे में लिख लेंगे अच्छे से तीन चार पॉइंट्स। अब आते हैं साम्राज्य का प्रशासन, इसको देखते हैं। चूँकि मौर्य साम्राज्य बहुत बड़ा था इसलिए अलग-अलग हिस्सों पर अलग-अलग ढंग से शासन किया जाता था। तब यहाँ पर कथन कारण दे देगा, कथन ये दे देगा, कथन दे देगा कि मौर्य साम्राज्य में, मौर्य साम्राज्य में अलग-अलग हिस्सों पर अलग-अलग ढंग से शासन किया जाता था, कारण मौर्य साम्राज्य बहुत बड़ा था। तो कथन और कारण आपके दोनों सही हो जाएंगे यहाँ पर। फिर है कि पाटलिपुत्र और उसके आसपास के इलाकों पर सम्राट का सीधा नियंत्रण था, तो ये आपको ध्यान रखना है कि पाटलिपुत्र और उसके आसपास के इलाकों पर सम्राट का सीधा नियंत्रण होता था, ना कि उसके अधिकारियों के माध्यम से। तो यहाँ पर आपको फंसा देगा कुछ दे करके कि उन राजा जो है पाटलिपुत्र और उसके आसपास के इलाकों पर अपने अधिकारियों के माध्यम से नियंत्रण करता था, तो नहीं, वो डायरेक्ट कंट्रोल करता था राजा, डायरेक्ट। इसका मतलब ये हुआ कि इस इलाके के गांवों और शहरों के किसानों, पशुपालकों, शिल्पकारों, व्यापारियों से कर इकट्ठा करने के लिए राजा अधिकारियों की नियुक्ति करता था। ठीक है, नियंत्रण तो खुद ही रखता था, लेकिन जब कर वसूलना होता था, अब राजा तो घर घर कर वसूलने जाएगा नहीं, क्योंकि साम्राज्य है तो बहुत बड़ा होगा, बहुत बड़ा एरिया हम लोग देख चुके हैं ऊपर कि कितना बड़ा एरिया होता था, कौन कौन से लोग वहाँ पर रहते थे। तो इसलिए राजा कई अधिकारियों की नियुक्ति करता था। जो राजा के आदेशों का उल्लंघन करते थे अधिकारी उनको सजा भी देते थे। अब ये भी इम्पोर्टेंट है आपके लिए, ऐसा नहीं है कि राजा ने बोल दिया कि ठीक है उनसे आप कर लेकर के आओ, वो लोग कर देने से मना कर दिए। राजा का आदेश था कि इतना आपको कर देना है, उन्होंने मना कर दिया, तो डायरेक्ट राजा उनको सजा ना दे करके अधिकारी सजा देता था। मतलब राजा कहाँ दे, कहाँ तक आएगा राजा सजा देने, तो ये आपको ध्यान देना है कि मौर्यकालीन साम्राज्य में राजा के आदेशों का उल्लंघन करने पर लोगों को अधिकारियों द्वारा सजा दी जाती थी। तो यहाँ से भी बहुत अलग तरीके से क्वेश्चन बना सकता है, आप फंस सकते हैं। जैसे कि अगर हम माने कि जैसे UPSC का अगर हम क्वेश्चन देखें तो UPSC कैसे क्वेश्चन बनाती है कि मौर्य साम्राज्य, अगर ऐसे हम देखें मौर्य साम्राज्य, अब तो PCS भी काफ़ी कॉन्सेप्ट पे आ गया है तो ध्यान देंगे PCS वाले भी अच्छे से। मौर्य साम्राज्य बहुत व्यापक क्षेत्र में फैला था, फैला था, इसलिए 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 अलग-अलग हिस्सों, इसलिए अलग-अलग हिस्सों पर अलग-अलग तरीके से, अलग-अलग तरीके से शासन किया जाता था, शासन किया जाता था। अब दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पर दे देगा कि पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र तथा आसपास, ये जरूर डालेगा आसपास, आसपास के इलाकों, इलाकों पर सम्राट अपने अधिकारियों के माध्यम से, अपने अधिकारियों के माध्यम से नियंत्रण रखता था, नियंत्रण रखता था। अब यहाँ पर आपका दे देगा केवल एक, केवल एक, फिर दे देगा केवल दो, केवल दो, फिर दे देगा दोनों, दोनों सही, और फिर आपका दे देगा न तो एक, न तो एक, न तो दो। तो फिर अब क्या, आप क्या करेंगे, आप दोनों पढ़ेंगे तो दोनों ही सही लगेगा आपको कि हाँ सही है, क्योंकि पाटलिपुत्र आसपास, पाटलिपुत्र तो बहुत बड़ा होता होगा, तो फिर राजा हो सकता है अपने अधिकारियों के माध्यम से उस पर नियंत्रण रखता हो, लेकिन नहीं, ये गलत है क्योंकि वो स्वयं नियंत्रित करता था। तो इस तरीके से दो आपको गलत हो गया। एक आपको पता है कि शासन जो है कि बहुत व्यापक क्षेत्र में फैला हुआ था, इसलिए अलग-अलग हिस्सों पर अलग-अलग तरीके से अलग-अलग अधिकारियों के माध्यम से शासन किया जाता था। तो ये आपका एक सही है। तो पढ़ते टाइम आप लोग खुद क्वेश्चन बनाइए कि हाँ कैसे क्वेश्चन बन सकता है।
आगे है कि इनमें से कई अधिकारियों को वेतन भी दिया जाता था। संदेशवाहक एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते थे और राजा के जासूस अधिकारियों के कार्यकलाप पर नजर रखते थे। अब यहाँ पर यह ध्यान रखना है कि संदेशवाहक ये मौ, एक तो सबसे पहले तो ये मौर्यकालीन अधिकारी होता था, मौर्यकालीन शासन में अधिकारी होता था और ये जो जासूस अधिकारी होते थे उनके क्रियाकलाप पे नज़र रखता था। इन सबसे ऊपर सम्राट था जो राज परिवार एवं वरिष्ठ मंत्रियों की सहायता से सब पर नियंत्रण रखता था। अब यहाँ पर आपको ध्यान देना है, यहाँ पर ये वरिष्ठ मंत्रियों के माध्यम से की सहायता से सब पर नियंत्रण रखता था। कौन? तो सम्राट। मौर्य साम्राज्य के भीतर कई छोटे क्षेत्र या प्रांत थे, पर तक्षशिला या उज्जैन जैसी प्रांतीय राजधानियों से शासन किया जाता था। अब ये फिर प्रांतीय राजधानी है, मैपिंग वाले देख लेंगे इसको एक बार, उज्जैन और ये तक्षशिला के बारे में। कुछ हद तक पाटलिपुत्र से भी इन क्षेत्रों पर नियंत्रण रखा जाता था और अक्सर राजकुमारों को वहाँ का राज्यपाल बनाकर भेजा जाता था। तो यहाँ पर क्या है कि ये राजकुमारों को राज्यपाल बना करके भेजा जाता था प्रांतों में। लेकिन ऐसा लगता है कि इन जगहों पर स्थानीय परंपराओं और नियमों को ही माना जाता था। प्रादेशिक केंद्रों के बीच विस्तृत क्षेत्र थे। इनके इलाकों में मौर्य शासक सिर्फ मार्गों और नदियों पर नियंत्रण रखने की कोशिश करते थे। तो ये आपको एक फैक्ट याद रखनी है कि मौर्य शासक जो थे वो मार्गों और नदियों पर ही नियंत्रण रखने की कोशिश करते थे, जो कि आवागमन के लिए महत्वपूर्ण थे। आवागमन प्लस व्यापार के लिए भी महत्वपूर्ण थे ये। फिर एक यहाँ से उन्हें जो भी संसाधन, कर और भेंट के रूप में मिलते थे उन्हें इकट्ठा किया जाता था। उदाहरण के लिए अर्थशास्त्र में ये लिखा गया है कि उत्तर पश्चिम कंबल के लिए और दक्षिण भारत सोने और कीमती पत्थरों के लिए प्रसिद्ध था। तो ये आपको ध्यान रखना है किसमें लिखा गया है, तो अर्थशास्त्र में लिखा गया है। अर्थशास्त्र किसका, किसके द्वारा लिखा गया है, तो ये लिखा गया है कौटिल्य के द्वारा, चाणक्य के द्वारा। तो इसमें लिखा गया है कि उत्तर पश्चिम जो था वो कंबल के लिए प्रसिद्ध था और दक्षिण भारत जो था वो सोने और कीमती पत्थरों के लिए प्रसिद्ध था। संभव है कि संसाधन नजराने के रूप में इकट्ठे किए जाते थे। अब यहाँ पर एक शब्द आ गया, ऐसे शब्द दे करके घुमा देगा आपको कि नजराना क्या होता था। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं नजराना क्या होता था, तो जहाँ कर नियमित ढंग से इकट्ठे किए जाते थे वही नजराना अनियमित। अब यहाँ पर आ, एक लाइन में अगर आप एक बार पढ़ेंगे तो चीज़ समझ में नहीं आएगी कि कह क्या रहा है, लेकिन जब इसको आप ध्यान से पढ़ेंगे तो ये कह रहा है कि कर नियमित ढंग से इकट्ठे किए जाते थे। तो यहाँ पर शब्दों पे फोकस आपको ये करना है कि कर क्या था, ये नियमित था।
वही नजराना अनियमित। अब देखिए इस एक अ ने यहाँ पर मतलब पूरा डेफिनेशन ही बदल दिया। यहाँ पर कर तो नियमित है और यहाँ पर नजराना अनियमित है। और नजराना को जब भी संभव हो इकट्ठा किया जाता था, जब भी, ऐसा नहीं है कि फिक्स था। ऐसे नजराने विविध पदार्थों के रूप में प्रायः ऐसे लोगों से लिए जाते थे जो स्वेच्छा से इसे देते थे। तो नजराना जो था, एक तो वो अनियमित था, इसे कभी भी इकट्ठा किया जा सकता था, और ये सबसे बड़ी चीज़ ये था कि ये स्वेच्छा से लोग इसे देते थे। तो ये तीन फैक्ट हैं नजराने के बारे में, इसको आप अच्छे से देख लेंगे। यहाँ पर ये शब्द जरूर ध्यान देंगे कि अनियमित कह रहा है या नियमित कह रहा है। आगे देखते हैं कि राजधानी में सम्राट मेगास्थनीज चंद्रगुप्त के दरबार में पश्चिम एशिया के यूनानी राजा सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था। यानी मेगास्थनीज चंद्रगुप्त के दरबार में आया था, सॉरी चंद्रगुप्त के दरबार में रहता था। मेगास्थनीज ने जो कुछ देखा उसका विवरण दिया, यानी मेगास्थनीज ने जो देखा उसका विवरण दिया। तो क्या देखा, यहाँ हम उसके विवरण का एक अंश दे रहे हैं। सम्राट का जनता के सामने आने के अवसरों पर शोभा यात्रा के रूप में जश्न मनाया जाता है। तो यहाँ पर एक चीज़ तो ये एक फैक्ट ये हो गया, क्योंकि यहाँ से जैसे क्वेश्चन बनेगा तो सत्य असत्य पूछ लेगा, या बहुत अभी देखेंगे इसका क्वेश्चन कैसे बनेगा। उन्हें एक सोने की पालकी में ले जाया जाता था, सोने की पालकी थी। उनके अंगरक्षक सोने और चांदी से अलंकृत हाथियों पर सवार रहते थे, ठीक है। कुछ अंगरक्षक पेड़ों को लेकर चलते थे। इन पेड़ों पर प्रशिक्षित तोतों का एक झुंड रहता था जो सम्राट के सिर के चारों तरफ चक्कर लगाता रहता है। राजा सामान्यतः हथियारबंद महिलाओं से, हथियारबंद महिलाओं से घिरे होते हैं। वे हमेशा इस बात से डरे रहते हैं कि कहीं कोई उनकी हत्या करने की कोशिश ना करे। उनके खाना खाने के पहले खास नौकर उस खाने को चखते हैं। वे लगातार दो रात एक ही कमरे में नहीं सोते थे। तो अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दे देगा आपको तीन चार और सही पूछ लेगा, सत्य असत्य पूछ लेगा, ऐसे करके। तो सबसे पहले तो यहाँ से आपको ध्यान देना, एक शब्द ये पकड़ना है आपको कि ये सबसे पहले तो सोने की पालकी थी, सोने की। दो, दूसरा जो अंगरक्षक थे वो सोने और चांदी से अलंकृत रहते थे, ना कि लोहा तांबा से। तो बीच में कुछ और डाल देगा, तो ये ध्यान रखना है। फिर कुछ अंगरक्षक पेड़ों को लेकर के चलते थे। हथियार बंद, ये इंपॉर्टेंट है, महिलाओं, महिलाओं या पुरुष नहीं महिलाओं, यहाँ डाल देगा सेनाओं से, पुरुषों से, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि महिलाओं से, ठीक है। और लगातार दो रात एक ही कमरे में नहीं सोते थे, तो ये आपको एक फैक्ट ध्यान देनी है। बाकी नॉर्मली तो आप लोगों को पता ही होगा कि जो शासक इतना बड़ा सम्राट होगा, शासक होगा, उसको बिना चखा खाना कैसे खिलाएंगे, क्योंकि कुछ भी हो सकता है। तो वो तो नॉर्मल आप लोग कॉमन सेंस से भी उसका आंसर दे देंगे।
आगे है और पाटलिपुत्र आधुनिक पटना के बारे में, अब इसको देखते हैं। यह एक विशाल और खूबसूरत नगर है। यह एक विशाल प्राचीर से घिरा है, यानी किलेबंदी की गई है, जिसमें 570, ये तो नहीं पूछेगा, दो और तीन मंजिले वाले घर लकड़ी और कच्ची ईंटों से बने हैं। यानी मेगास्थनीज ने कहा कि जो पाटलिपुत्र है वो बहुत ही विशाल और खूबसूरत नगर है और उसके जो घर जो बने हुए हैं वो दो मंजिले और तीन मंजिले बने हुए हैं और लकड़ी कच्ची ईंटों से बने हैं, इसमें पत्थर का कहीं भी यूज़ नहीं है, तो ये आपको ध्यान रखना है। राजा का महल भी काठ से बना है और जिसे पत्थर की नक्काशी से अलंकृत किया गया है। यह चारों तरफ से उद्यानों और चिड़ियों के लिए बने बसेरों से घिरा है। तो ये भी आप एग्जाम्पल्स में डाल सकते हैं, विशेषता बता सकते हैं मौर्यकालीन संस्कृति की कि राजा के जो महल होते थे वो काठ से बनाए जाते थे, सुंदर नक्काशी की जाती थी, खूबसूरत उद्यानों से घिरे होते थे, चिड़ियों का बसेरा होता था। तो ये सारी चीज़ें आप बता सकते हैं। आगे देखते हैं, ये जो पीछे वो दिया था पहले, ये नजराना संभव संसाधन नजराने के रूप में इकट्ठे किए जाते थे, उन्हीं में से एक पार्ट ये भी है। और अंत में जंगल वाले इलाके आते हैं, यानी जंगल वाले इलाके भी आते थे, वहाँ से भी कर लिया जाता था। तो वहाँ रहने वाले लोग काफ़ी हद तक स्वतंत्र थे। उनसे यह उम्मीद की जाती थी कि वे मौर्य पदाधिकारियों को हाथी, लकड़ी, मधु और मोम जैसी चीज़ें ला करके दें। अब देखते हैं अशोक एक अनोखा सम्राट। अशोक मौर्य वंश के सबसे प्रसिद्ध शासक थे। वह ऐसे पहले शासक थे जिन्होंने अभिलेखों द्वारा जनता तक अपने संदेश पहुंचाने की कोशिश की। अशोक के ज़्यादातर अभिलेख प्राकृत भाषा और ब्राह्मी लिपि में है। ये आपको ध्यान रखना है कि भाषा तो क्या थी, भाषा तो प्राकृत थी भाषा, लेकिन लिपि जो थी वो ब्राह्मी लिपि थी, जैसे देवनागरी लिपि होती है ना अपनी, उस टाइप में। तो भाषा प्राकृत लेकिन लिपि ब्राह्मी थी। ये पीटी का फैक्ट है आपका, प्रीलिम्स में पूछ सकता है। फिर आगे आते हैं कलिंग युद्ध का वर्णन करता हुआ अशोक का अभिलेख। और आप सभी को पता है कि कलिंग युद्ध का किस अभिलेख में वर्णन किया गया है, तो ये है तेरहवां, तेरहवां शिलालेख में कलिंग युद्ध का वर्णन किया गया है। अपने एक अभिलेख में अशोक ने यह बात कही, राजा बनने के आठ साल बाद मैंने कलिंग विजय की। तो ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ कि अशोक का राजा बनने के कितने साल पश्चात कलिंग विजय की गई थी, तो वो आठ साल बाद, आठ साल बाद। एक फैक्ट तो आपको ये ध्यान रखनी है, आठ साल बाद लगभग डेढ़ लाख लोग बंदी बना लिए गए।
एक लाख से भी ज़्यादा लोग मारे गए, उससे मुझे अपार दुख हुआ, अशोक ने कहा। और दुख क्यों हुआ? जब किसी स्वतंत्र देश को जीता जाता है तो लाखों लोग मारे जाते हैं और बहुत सारे बंदी बनाए जाते हैं। इसमें ब्राह्मण और श्रमण भी मारे जाते हैं। जो लोग अपने सगे संबंधियों और मित्रों को बहुत प्यार करते हैं तथा दासों और मृतकों के प्रति मृतकों के प्रति दयावान होते हैं, वे भी युद्ध में या तो मारे जाते हैं या अपने प्रियजनों को खो देते हैं। और यही सब कारण है कि मुझे पश्चाताप हो रहा है। अब मैंने धम्म पालन करने एवं दूसरों को इसकी शिक्षा देने का निश्चय किया है। मैं मानता हूँ कि धम्म के माध्यम से लोगों का दिल जीतना बलपूर्वक विजय पाने से ज़्यादा अच्छा है। तो आप देखिए कितना बढ़िया यहाँ पर दिया है। एथिक्स फोर में भी आप इसको यूज कर सकते हैं कि धम्म के माध्यम से लोगों का दिल जीतना बलपूर्वक विजय पाने से ज़्यादा अच्छा है। ये धम्म धर्म नहीं है, ये ध्यान देना आप लोग कि धर्म नहीं है। ये धम्म का मतलब होता है कि युद्ध का नीति त्याग कर, युद्ध का नीति त्याग कर शांति, शांति की नीति अपनाना, ये है धम्म का मतलब। धम्म का मतलब किसी धर्म से नहीं है, यानी शांति की नीति अपनाना ही क्या है, धम्म है। तो शांतिपूर्वक आप रहेंगे तो मामला भी सुलझ जाएगा, अच्छे से शांति से आप उससे बातचीत करेंगे। अब वो बल का प्रयोग कर रहा है, गुस्से का प्रयोग कर रहा है, तो आप भी वही करेंगे तो फिर कैसे होगा। और एक अच्छे लीडर की पहचान भी यही होती है कि वो बिल्कुल जो उसके सहकर्मी हैं उनके साथ आ, नरमी से पेश आए, बहुत अच्छे तरीके से बात करे तो वो लोग भी समझ जाएंगे, बढ़िया काम करने लग जाएंगे। तो इसको आप बहुत अच्छे तरीके से ethics G S sorry G S four में आप एथिक्स में आराम से यूज कर सकते हैं। जैसे कि अगर वहाँ पर क्वेश्चन इस तरीके से बनता है, क्वेश्चन बनता है कि निम्नलिखित में से किस प्रशासक ने ऐसे करके, या आप आपके विचार में प्रशासक के मुख्य गुणों का परिचय क्या होना चाहिए, इस तरीके से, या दो चार का दे देगा कि निम्नलिखित में से किस प्रशासक के मुख्य गुणों का, किसी प्रशासक के मुख्य गुणों का परिचय दीजिए, इस तरीके से क्वेश्चन कर लेगा, बना देगा। तो आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है। आगे है कि मैं यह अभिलेख भविष्य के लिए एक संदेश के रूप में इसलिए उत्कीर्ण कर रहा हूँ कि मेरे बाद मेरे बेटे और पोते भी युद्ध ना करें। अब यहाँ पर देखिए एक mains का एक पॉइंट्स मिल गया कि मेरे बाद, यानी अशोक ने कहा कि मेरे बाद मेरे बेटे और पोते भी युद्ध ना करें। तो जब मौर्य साम्राज्य का, मौर्य प्रशासन का पतन की बात की जाएगी, मौर्य साम्राज्य के पतन की, तो क्या एक कारण ये आप नहीं डाल सकते, बहुत आराम से डाल सकते हैं कि जब वो युद्ध ही नहीं करेंगे और वहीं जो दूसरी तरफ राजा हैं, जो दूसरे राजा हैं वो अपने साम्राज्य का विस्तार करना चाह रहे हैं, तो जाहिर सी बात है कि वो तो युद्ध करेगा ही करेगा। तो एक कारण इसको भी माना जाता है कि अशोक के द्वारा दिया गया जो संदेश था उसके बेटे और पोतों का युद्ध ना करें, वो भी मौर्य साम्राज्य के पतन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाया था। तो ठीक है, यहाँ तक हो गया। उन्होंने कहा कि मेरे बाद मेरे बेटे और पोते भी युद्ध ना करें, इसके बदले उन्हें यह सोचना चाहिए कि धम्म को कैसे बढ़ाया जाए। उन्होंने कहा कि मेरे बेटे और मेरे बाद जो मेरे पोते वोते होंगे वो ये सोचे कि धम्म को कैसे बढ़ाया जाए, ना कि युद्ध करना। अब देखते हैं अशोक का कलिंग युद्ध। तो कलिंग तटवर्ती उड़ीसा का प्राचीन नाम है। सबसे पहले तो आपको लोकेशन ध्यान देनी है कि कलिंग कहाँ पर है, तो ये उड़ीसा का प्राचीन नाम है। अशोक ने कलिंग को जीतने के लिए एक युद्ध लड़ा, लेकिन युद्ध जनित हिंसा और खून खराबा देखकर उन्हें युद्ध से वितृष्णा हो गई। उन्होंने निर्णय लिया कि वे भविष्य में कभी युद्ध नहीं करेंगे। तो यहाँ पर हृदय परिवर्तन जो हुआ था वो कलिंग युद्ध के बाद ही हुआ था। कलिंग युद्ध हुआ, उन्होंने खून खराबा देखा, इस तरीके से उनका हृदय परिवर्तन हो गया। अशोक का धम्म क्या है, क्या था? अशोक के धम्म से किसी देवता की पूजा अथवा किसी कर्मकांड की आवश्यकता नहीं थी। वही बात मैंने बोला कि किसी धर्म से जोड़ करके आप लोग मत देखिएगा, ये शांति की नीति थी। तो वही बात यहाँ पर कह रहा है कि अशोक के धम्म में किसी देवता की पूजा अथवा किसी कर्मकांड की आवश्यकता नहीं थी। उन्हें लगता था कि जैसे पिता अपने बच्चों को अच्छे व्यवहार की शिक्षा देते हैं, वैसे ही वह उनका कर्तव्य था कि अपनी वैसे ही यह उनका कर्तव्य था कि अपनी प्रजा को निर्देश दें। तो एक अगर एक कीवर्ड्स में हम लिखें कि अशोक का धम्म क्या था, तो अशोक का धम्म क्या था, तो अशोक का धम्म था अच्छे व्यवहार की शिक्षा। अशोक का धम्म क्या था? अच्छे व्यवहार की शिक्षा। और जब ये अशोक का धम्म अच्छे, इसको आप जी एस थ्री में सामाजिक उसमें भी आप जो समाज में व्याप्त बुराइयां हैं उनको दूर करने के लिए भी एक ये भी डाल सकते हैं कि अगर ये इस तरीके का शिक्षा वर्तमान में प्रासंगिक हो तो क्या होगा, तो भेदभाव नहीं होगा, भेदभाव नहीं, अमीरी गरीबी, अमीरी गरीबी नहीं होगा ज़्यादा, सांप्रदायिकता नहीं होगा, सांप्रदायिकता नहीं, सांप्रदायिकता को बढ़ावा नहीं मिलेगा। बड़े बूढ़ों के प्रति, बड़े बूढ़ों के प्रति सम्मानजनक व्यवहार व्यवहार को बढ़ावा मिलेगा। इससे क्या होगा? भ्रातृत्व की भावना का विकास होगा, भ्रातृत्व की भावना का विकास होगा। इस तरीके से कई सारी चीज़ें हैं आप इसमें जोड़ सकते हैं इस एक लाइन से कि इतनी सारी चीज़ों में फ़ायदा होगा। तो ये आप आराम से चाहे जी एस फोर हो या जी एस थ्री हो, आप आराम से इस चीज़ को लिख सकते हैं। एसे हो वहाँ पर भी आप डाल सकते हैं इसको। आगे है कि वे बुद्ध के उपदेशों से प्रेरित हुए हुए थे, यानी कौन? तो अशोक। तो बुद्ध के उपदेशों से यहाँ पर ध्यान रखना है, जैन वैन नहीं है यहाँ पर, यहाँ पर बुद्ध हैं, जैन डाल देंगे वो लोग या फिर ब्राह्मण डाल देंगे। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर जैन और ब्राह्मण नहीं है, यहाँ पर बुद्ध के उपदेशों से ये प्रेरित हुए थे। ऐसी कई समस्याएं थीं जिनके लिए उनमें संवेदना थी। उनके साम्राज्य में अलग-अलग धर्मों को मानने वाले लोग थे और इससे कई बार टकराव पैदा हो जाता था। तो देखिए आप यहाँ पर ये सांप्रदायिकता कम हो रहा है यहाँ पर कि नहीं हो रहा है, यही बात यहाँ पर बताया जा रहा है कि अलग-अलग, अब भारत भी एक विविधतापूर्ण देश है तो विविधता में एकता बनाए रखने के लिए ये चीज़ें ज़रूरी हैं। तो इनमें कई बार टकराव पैदा हो जाता था, जानवरों की बलि चढ़ाई जाती थी, एक ये भी मिल गया आपको। दासों और नौकरों के साथ क्रूर व्यवहार किया जाता था। इनके अलावा परिवार में व पड़ोसियों के बीच भी झगड़े होते रहते थे। अशोक ने यह महसूस किया कि इन समस्याओं का निदान उनका कर्तव्य है। अब देखिए कितना बढ़िया मतलब पर्सनालिटी उन्होंने डेवलप कर लिया था अपना, और किस नज़रिए से अब वो चीज़ों को देखना सीख गए थे, किस नज़रिए से वो चीज़ों को देखते थे। तो उसी नज़रिए को आप लोग भी यहाँ पर डेवलप कीजिए, डेवलप कीजिए कि NCERT को पढ़ना है तो कैसे पढ़ना है, केवल फैक्ट फैक्ट का नोट्स मत बनाइए, आप लोग खुद इसमें एडिट कीजिए कि इसको और हम कहाँ कोट कर सकते हैं और कहाँ डाल सकते हैं और क्या चीज़ें हो सकती हैं। और ये UPSC कुछ नहीं, आपके आसपास सारी चीज़ें होती हैं वही UPSC है। क्या आपको नहीं लगता? क्या आपको क्या लगता है कि ये सारी चीज़ें आपके आसपास नहीं होती होंगी? हर जगह होती हैं ये चीज़ें, तो हर जगह होता है। तो क्या UPSC भी तो यही है, आपके आसपास क्या घटनाएँ घट रही हैं, करंट्स में क्या चल रहा है, क्या मुद्दा है, क्या नहीं है, क्या लाभ है, क्या हानि है, क्या चुनौतियाँ आ रही हैं, यही तो UPSC है, यही तो पूछता है आपसे। तो इस तरीके से आप लोग भी अपने नज़रिए को डेवलप कीजिए। इसलिए उन्होंने कहा कि धम्म महामात्र नाम के अधिकारियों की नियुक्ति की और जगह जगह जाकर धम्म की शिक्षा देते थे। अब यहाँ पर आपको बस एक फैक्ट याद रखनी है कि धम्म महामात्य नामक अधिकारी का काम क्या होता था, तो जगह जगह जाकर के धम्म की शिक्षा देना, यानी शांति की नीति का, नीति को बढ़ावा देना। इसके अतिरिक्त अशोक ने अपने संदेश कई स्थानों पर शिलाओं और स्तंभों पर खुदवा दिए। अधिकारियों को वह यह निर्देश दिया कि वे राजा के संदेश को उन लोगों को पढ़कर सुनाएं जो खुद पढ़ा, पढ़ नहीं सकते थे। देखिए कितनी अच्छी बात है।
अब कोई चीज़ पढ़ी हुई खुद से नहीं याद होती है, लेकिन किसी के द्वारा अगर हम पढ़ते हैं, किसी के कहे द्वारा अगर हम सुनते हैं, तो वो चीज़ें हमको ज़्यादा देर तक याद रहती हैं और अच्छे से समझ में भी आती हैं। तो देखिए कितना अच्छा काम किया था उन्होंने कि महामात जो थे उनके अधिकारी, उनके द्वारा क्या किया जाता था कि अलग-अलग जगहों पर भेज करके धम्म की नीति का प्रचार प्रसार करवाया जाता था। अशोक ने धम्म के विचारों को प्रसारित करने के लिए सीरिया, मिस्र, ग्रीस तथा श्रीलंका में भी दूत भेजे। अब देखिए कहाँ तक इन्होंने विस्तार किया था। उन्होंने सड़कें बनवाई, कुएं खुदवाए और विश्राम गृह बनवाए। इसके अतिरिक्त उन्होंने मनुष्यों व जानवरों की चिकित्सा की भी व्यवस्था की। देखिए मतलब जो इंसान इतना खूंखार था, कलिंग जैसे युद्ध किया, कितने लोग उसमें मारे गए, और उस चीज़ को देख करके मतलब इस तरीके से उनका हृदय परिवर्तन हुआ कि मनुष्य तो मनुष्य, उन्होंने जानवरों के प्रति भी दयालुता दिखाने स्टार्ट कर दी थी। यानी वो मानव को लेकर के तो सोचते ही थे कि हाँ इनके सगे संबंधी अगर इनका डेथ हो जाता है तो ये लोग कैसे रहेंगे, कैसे रोते थे, क्या करते थे। अब वही फीलिंग उन्होंने जानवरों के प्रति भी दिखाने स्टार्ट कर दी थी कि जानवर उसको चोट लगता है, एक तो बेजुबान है, वो क्या बोलेगा किसी से। तो देखिए उनके लिए भी उन्होंने क्या किया कि चिकित्सा की व्यवस्था करवा दी। तो मुझे तो नहीं लगता कि अगर पर्सनालिटी के बारे में जी एस फोर में आ, आ जाए तो इससे बढ़िया आप चीज़ें वहाँ पर लिख सकते हैं, क्योंकि मुझे तो बहुत ही बढ़िया लगा ये टॉपिक। और काफ़ी आपको फैक्ट फिगर तो यहीं से मिल जाएंगे, आपको अलग से कुछ पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, यहीं से आपका तैयार है ये क्वेश्चन, तो एकदम अच्छे से तैयार है। अब देखते हैं अपनी प्रजा के लिए अशोक के आदेश, संदेश। अपनी प्रजा के लिए अशोक ने क्या संदेश छोड़े। लोग विभिन्न अवसरों पर अनुष्ठान करते हैं। उदाहरण के लिए जब वे बीमार होते हैं, जब उनके बच्चों का विवाह होता है, बच्चों के जन्म पर और जब यात्रा शुरू करते हैं तब वे तरह-तरह के अनुष्ठान करते हैं। उन्होंने कहा कि ये कर्मकांड किसी काम के नहीं है, यानी ये जो सारी चीज़ें होती हैं ये किसी भी काम की नहीं है। इसके बदले यदि लोग दूसरी रीतियों को माने तो वह ज़्यादा फलदायी होगी। ये अन्य प्रकार की रीतियाँ क्या हैं? ये हैं अपने दासों और नौकरों के साथ अच्छा व्यवहार करना, बड़ों का आदर करना, सभी जीवों पर दया करना और ब्राह्मणों तथा श्रमों को, श्रमणों को दान देना। देखिए कितनी अच्छी बात है। यहाँ पर भी क्या है, ये यहाँ पर भी ये बताना चाह रहे हैं कि विविधता में, विविधता में एकता को कैसे बनाए रखें। क्या ये सब करने से नहीं रहेगा, आराम से बन जाएगा। अपने धर्म की प्रशंसा या दूसरों के धर्म की निंदा करना, दोनों ही बातें गलत हैं। आजकल तो यही हो रहा है, हर किसी को दूसरे धर्म का आदर करना चाहिए। यदि कोई अपने धर्म की बड़ाई और दूसरों के धर्म की बुराई करता है तो वह वास्तव में अपने धर्म को ज़्यादा नुकसान पहुंचा रहा है। लेकिन आजकल के लोगों को कौन समझाए, अब तो राजनीति में भी यही खेल हो रहा है, धर्म को ही लेकर के। तो इससे क्या होगा, ये क्या संदेश देना चाह रहे हैं, अगर इसको आज के डेट में, अगर ये चीज़ें आज के डेट में हो तो इससे क्या फ़ायदा मिलेगा, सांप्रदायिकता को रोका जा सकता है, रोका जा सकता है। आगे कह रहे हैं कि इसीलिए हर किसी को दूसरे के धर्म के प्रमुख विचारों को, प्रमुख विश्वासों को समझने की कोशिश करते हुए उनका आदर करना चाहिए। बताइए, अब इस प्रकार से चीज़ें हो जाएं तो ये कभी विवाद होगा ही नहीं। और असली भारत में अगर विविधता में एकता देखनी है तो ये सारी चीज़ें करने के बाद ही देखा जा सकता है। यहाँ पर दिया है कि भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने लिखा है, उनके धर्मादेश आज भी हमसे एक ऐसी भाषा में बात करते हैं जिन्हें हम समझ सकते हैं और जिनसे हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो यहाँ पर कथन दे देगा आपको कि किसका कथन है कि अशोक के धर्मादेश आज भी हमसे एक ऐसी भाषा में बात करते हैं जिन्हें हम समझ सकते हैं और जिनमें हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो आपको ध्यान देना है यहाँ पर कि वो थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। ये पूछ लेगा आपसे कथन दे करके। अशोक ने धम्म के विचारों को दूर दूर तक फैलाने के लिए उन बातों को बताया जो आप जो आपके अनुसार आज भी प्रासंगिक हैं। अशोक के संदेश के उन हिस्सों को बताओ जो आज भी प्रासंगिक है। अच्छा, आपको आपको बतानी है, आप लोग इसको लिखिएगा कि आप लोग क्या समझ पाए हैं और क्या क्या चीज़ें वर्तमान में प्रासंगिक हैं। अब आगे देख लेते हैं। अन्यत्र में तो कुछ नहीं है, बस यहाँ पर एक क्वेश्चन बन सकता है और दिया भी है कि पड़ोसी देशों के प्रति अशोक का रवैया चीनी सम्राटों के रवैये से कैसे भिन्न था। तो ये आपको लिखना है कैसे भिन्न था, यानी पड़ोसी देश के प्रति अशोक का रवैया चीनी सम्राटों के रवैये से कैसे भिन्न था, यानी अशोक अब क्या सोचते थे। तो अभी हमने ऊपर देखा कि कलिंग युद्ध के बाद क्या हुआ था, हृदय परिवर्तन हुआ था। कलिंग युद्ध क्या हुआ, हृदय परिवर्तन। और जब हृदय परिवर्तन हो गया तो अशोक का रवैया, अशोक का रवैया अपने पड़ोसी देशों के साथ, अपने पड़ोसी देशों के प्रति, देशों के प्रति मित्रतापूर्वक हो गया, मित्रता, मित्रतापूर्ण हो गया, मित्रतापूर्ण हो गया और सभी के साथ, सभी के साथ शांतिपूर्ण, शांतिपूर्ण, शांतिपूर्ण संबंध बनाए, संबंध बनाए। तो इसमें दो है, ये तो हो गया पड़ोसी देशों के प्रति अशोक का रवैया। अब चीनी सम्राट के रवैये को देख सकते हैं कि चीनी सम्राट का रवैया क्या था, अशोक का तो भिन्न था। अब देखते हैं चीनी का क्या था, तो बस उल्टा कर दीजिए। जो चीनी थे, चीनी सम्राट, वो शत्रुतापूर्ण, शत्रुतापूर्ण व्यवहार करते थे, व्यवहार पड़ोसी देशों के साथ युद्ध करते रहते थे, देशों के साथ युद्ध करते रहते थे। ठीक है, तो ये था दोनों में डिफरेंट। बाकी आप लोग इन शब्दों को देख लीजिएगा एक बार, साम्राज्य, राजधानी, अधिकारी, संदेशवाहक, प्रांत, धम, एक बार इसको देख लीजिएगा आप लोग अच्छे से। और तो कोई छूट, चीज़ छूटी नहीं है हमसे। हाँ, एक फैक्ट ये है कि उत्कृष्ट पालिश वाले पत्थर की इस मूर्ति को देखो, ये बिहार के रामपुरवा में एक मौर्यकालीन स्तंभ का हिस्सा है। बस आपको ध्यान रखना है कि रामपुरवा कहाँ पर है, तो ये है बिहार में, बस लोकेशन ध्यान देनी है आपको। बाकी ये रिक्त स्थान दिए हुए हैं भरने के लिए। पहले इस क्वेश्चन को देखते हैं कि मौर्य साम्राज्य में विभिन्न काम धंधों में लगे हुए लोगों की सूची बनाओ। तो अभी हमने ऊपर देखा क्या क्या थे, एक तो थे कृषक, फिर हमने देखा शिल्पकार, आपको हर काल में यही मिलेंगे शिल्पकार, इसलिए इसको रट लीजिए अच्छे से। फिर जासूस, जासूस भी थे। फिर फल फूल संग्राहक, जो जंगल, उनकी आजीविका जंगलों पर आधारित थी, संग्राहक वो थे। फिर शिकारी भी थे, शिकारी, पशुपालक, पशुपालक, व्यापारी, संदेशवाहक, और सरकारी अधिकारी। बाकी एक दो छूट रहा होगा, आप लोग लिख लीजिएगा, मुझे इतना याद आ रहा अभी तो। तो ये इनकी लिस्ट थी। फिर यहाँ पर रिक्त स्थानों को भरो। जहाँ पर सम्राटों का सीधा शासन था वहाँ अधिकारी वसूलते थे। तो अभी हमने देखा कि सीधा जो शासन था वहाँ पर अधिकारी कर वसूलते थे और नजराना सुरक्षित था, वो तो कभी भी वसूला जाता था। राजकुमारों को अक्सर प्रांतों में गवर्नर, ये भी देख लिया हमने, गवर्नर के रूप में भेजा जाता था। मौर्य शासक आवागमन के लिए महत्वपूर्ण, अभी हमने देखा मार्ग और नदियों पर, नदियों पर नियंत्रण रखने का प्रयास करते थे। प्रदेशों में रहने वाले लोग मौर्य अधिकारियों को क्या देते थे? तो वो नजराना देते थे, नजराना। ठीक है, तो इसको, इसको भी आप लोग किया कीजिए, क्योंकि इन्हीं छोटी छोटी चीज़ों से ही बहुत कुछ हो जाएगा। ये आप लोग देख लीजिएगा। मौर्य साम्राज्य की शुरुआत तेईस सौ साल पहले हुई थी, एक फैक्ट है, इसको लिख लीजिएगा। अब सही गलत को देखते हैं। दिया है कि उज्जैन उत्तर पश्चिम की तरफ आवागमन के मार्ग पर था। अब देखिए, जैसे क्वेश्चन ऊपर में बनाई थी वही क्वेश्चन यहाँ पर दिया है, ये गलत दे दिया है क्योंकि उज्जैन नहीं था, ये था तक्षशिला, ये था तक्षशिला, ये आपका गलत है। ये उज्जैन जो था, उज्जैन, उज्जैन उत्तर, उत्तर दक्षिण पथ पर था, पथ पर था। तो देखिए यहाँ पर ये बहुत अच्छे से आपको लिख के और देख लेना है, ऐसा नहीं है कि एक बार यहाँ पर देख लिए तो छोड़ देंगे इसको। आराम से आप इसको रिवीजन कीजिएगा, वरना भूल जाएंगे, क्योंकि कोई भी चीज़ दो दिन तीन दिन नहीं याद रहती है अगर आप रिवीजन नहीं करेंगे तो, उससे ज़्यादा आपको याद रहेगा ही नहीं। और क्या पता कि आज इस टाइम पढ़ें और कल शाम तक ख़त्म, नील बटे सन्नाटा, वो हो ही जाता है नील बटे सन्नाटा। तो इसलिए आप लोगों को इसको कम से कम दो से तीन बार रिवीजन करनी ही करनी है। आधुनिक पाकिस्तान और अफगानिस्तान के इलाके मौर्य साम्राज्य के अंदर थे, तो सही है ये। चंद्रगुप्त के विचार अर्थशास्त्र में लिखे गए हैं, ये गलत है यहाँ पर, क्योंकि चंद्रगुप्त के विचार क्यों लिखे जाएंगे, वो तो चाणक्य लिखे थे ना, तो चाणक्य के विचार हैं, तो चाणक्य के विचार में तो ये गलत हो गया। कलिंग बंगाल का प्राचीन नाम था, ये भी गलत हो गया, क्योंकि कलिंग अभी हमने देखा कहाँ का था, उड़ीसा का था, उड़ीसा। अशोक के ज़्यादातर अभिलेख ब्राह्मी लिपि में है, तो ये सही है क्योंकि लिपि तो ब्राह्मी है, लेकिन भाषा अभी हमने देखा क्या है, भाषा प्राकृत है।
भाषा प्राकृत है। तो इस तरीके से आप देख लीजिए, यहीं से यहीं से आपकी प्रैक्टिस होगी धीरे धीरे और यही प्रैक्टिस जा करके आगे बहुत बड़ी हो जाएगी। कोई भी चीज़ आप पढ़ेंगे इस नज़रिए से पढ़ेंगे देख करके कि पश्चिम है कि दक्षिण है, उत्तर है, उड़ीसा है कि क्या है, जगह का नाम चेंज कर देगा। तो इस तरीके से आपको ध्यान देनी है। फिर यहाँ पर अगर हम देखें क्वेश्चन, तो उन समस्याओं की सूची बनाओ जिनका समाधान अशोक धम्म द्वारा करना चाहता था। तभी हमने देखा बहुत सारी चीज़ें थी, जैसे अगर यहाँ पर लिखा जाए तो आपसी टकराव ना हो, आपसी टकराव ना हो, फिर भेदभाव ना हो, ना हो। फिर हमने देखा कि जानवरों की बलि बलि ना हो, दासों नौकरों के साथ अच्छा व्यवहार किया जाए, अच्छा व्यवहार किया जाए। फिर हमने देखा कि पड़ोसी पड़ोसी आपस में झगड़े ना करें, आपस में झगड़े ना करें। तो इस तरीके से आप और भी चीज़ें हैं लिख लीजिएगा। फिर है कि धम्म के प्रचार के लिए अशोक ने किन साधनों का प्रयोग किया। तो अभी हमने देखा कि इन्होंने धम्म महामात्य की नियुक्ति की, धम्म महामात्य की नियुक्ति की नियुक्ति विदेशों में विदेशों में धम्म महामात्रों को प्रचार प्रसार करने हेतु उन्होंने भेजा, करने हेतु भेजा। अपने संदेशों को, अपने संदेशों को कई स्थानों स्थानों पर खुदवाया खुदवाया। ये किया इन्होंने। फिर क्या किया था इन्होंने कि कुछ अधिकारियों के माध्यम से, कुछ अधिकारियों के माध्यम से उन संदेशों को लोगों के बीच, लोगों के बीच पढ़वाया तो देख सकते हैं आप कि प्रचार के उन्होंने किन किन साधनों का प्रयोग किया। तो अब आप इसको ढूंढते रहते हैं कि क्या क्या किए, तो वो ये सारे आंसर्स इसी में है, इसी चैप्टर में है। अच्छे से अगर आप करेंगे तो आपकी सोच और बढ़ती जाएगी और चीज़ें आप, आप अपने लेवल पे आप खुद ही चीज़ों को जोड़ते चले जाएंगे। आगे देखते हैं कि तुम्हारे अनुसार दासों और नौकरों के साथ बुरा व्यवहार क्यों किया जाता होगा? क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि सम्राट के आदेशों से उनकी स्थिति में सुधार हुआ होगा? अपने जवाब के कारण बताओ। अब शासक है तो जाहिर सी बात है सुधार तो होगा ही। तो अगर हम कारण देखें तो एक कारण तो ये हो सकता था कि युद्ध में जीते हों इसलिए बुरा व्यवहार किया जाता होगा, युद्ध में जीते या खरीदे दास, खरीदे दास हों इसलिए, इसलिए बुरा व्यवहार, ये हो सकता है। एक कारण ये भी हो सकता है कि हो सकता है कि लोग ज़्यादा काम, ज़्यादा काम लेते हों इसलिए विरोध किया जाता हो नौकर, नौ, उसको नौकरों के द्वारा, नौकरों के द्वारा विरोध, इसलिए व्यवहार, इसलिए बुरा व्यवहार किया जाता होगा उनके साथ। और जोड़ सकते हैं हम इसमें बेगारी, बेगारी, कम पैसे में ज़्यादा काम करवाते होंगे वो लोग, इसलिए उनके साथ अब बुरा व्यवहार किया जाता होगा। अब यहाँ पर पूछा इसमें दो था कि तुम्हें क्या लगता है कि सम्राट के आदेशों से उनकी स्थिति में सुधार हुआ होगा? तो अब सेकेंड पॉइंट को अगर हम देखें यहाँ पर, सबसे पहले तो ये राजा का आदेश था, राजा का आदेश, तो इसका प्रभाव पड़ा होगा, पड़ा होगा। धम्म की नीति, धम्म की नीति द्वारा भी काफ़ी हद तक सुधार हुआ होगा, सुधार हुआ होगा। और भी चीज़ें हैं, आप लोग ऐड कर लीजिएगा इसमें। अगला क्वेश्चन है कि रोशन को यह बताते हुए, रोशन को यह बताते हुए कि हमारे रुपये पर शेर क्यों दिखाए गए हैं, एक पैराग्राफ लिखो। कम से कम एक और चीज़ का नाम लो जिस पर इन्हीं शेरों के चित्र बनाए बने हों। तो सबसे पहले तो एक तो हमको यही पता है कि एक तो अशोक स्तंभ पे बना है, बाकी आपके जो स्टैम्प होते हैं, पेपर होते हैं, उनमें भी बना होता बना होता है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारे जो ये है, हमारे रुपयों पर शेर क्यों दिखाए गए हैं, तो ये है आपका ऐतिहासिक महत्व, ऐतिहासिक महत्व को दर्शाते, इसलिए दिखाए गए हैं, इसलिए दिखाए गए हैं। ये हो गया। फिर है कि कम से कम एक और चीज़ का नाम लिखो, तो लिख दीजिए आप यहाँ पर। एक तो आपका हो गया स्टाम्प, इस पर भी आप देखते होंगे रहता है स्टाम्प पेपर पे। फिर जो दस्तावेज होते हैं सरकारी, कभी-कभी उन पे भी मिलता है दस्तावेजों पर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि अगर तुम्हारे पास अपना अभिलेख जारी करने की शक्ति होती तो तुम कौन से चार राजाज्ञाएं देते? तो यहाँ पर भी आपको कुछ नहीं करना, बस अशोक के जो संदेश है उसे उठा करके डाल दीजिए कि सभी धर्मों का, सभी धर्मों का सम्मान किया जाए, सम्मान किया जाए, ठीक है। फिर सभी को शिक्षा का समान अवसर दिया जाए, समान अवसर दिया जाए। स्त्रियों पुरुषों में भेदभाव ना हो, स्त्रियों पुरुषों में भेदभाव ना हो। समावेशी विकास पर बल दिया जाए, समावेशी विकास पर बल दिया जाए। ये चीज़ें हैं, आप आराम से इसको लिख सकते हैं। अब तो कुछ रह नहीं गया है। अच्छा, यहाँ देख लेते थोड़ा सा आगे की बात। लगभग 2200 वर्ष पहले मौर्य साम्राज्य का पतन हो गया। तो पतन में हमने एक कारण वो भी देखा था, यहाँ पर आप लिख सकते हैं। इसके स्थान पर नए राज्यों का उदय हुआ। पश्चिमोत्तर में तथा उत्तर भारत के कुछ भागों में करीब 100 सालों तक हिंद यवन राजाओं का शासन रहा। इसके बाद पश्चिमोत्तर, उत्तर तथा पश्चिमी भारत पर शक नामक मध्य एशियाई लोगों का शासन रहा। इनमें से कुछ राज्य लगभग 500 वर्षों तक टिके रहे, जब तक कि शक शासकों को गुप्त शासकों ने गुप्त शासकों से पराजय नहीं मिली। तो यहाँ पर एक फैक्ट ये है कि शक शासकों को किसने पराजित किया था, तो वो किया था गुप्त शासकों ने। शकों के बाद कुषाणों का शासन स्थापित हुआ। क्रम पूछ लेगा आपसे ये। कुषाणों के बारे में और अधिक जानोगे। उत्तर तथा मध्य भारत के कुछ इलाकों में मौर्य सेनानायक पुष्यमित्र शुंग ने एक राज्य की स्थापना की। शुंगों के बाद कण्व तथा कुछ और वंशों का शासन तब तक चलता चला जब तक लगभग 1700 वर्ष पहले गुप्त साम्राज्य की स्थापना हुई। हमने देखा कि पश्चिमी भारत के कुछ हिस्सों पर शकों का शासन था तथा पश्चिमी भारत तथा मध्य भारत सातवाहन शासकों के साथ इनके युद्ध हुए। ये सब तो इतना वो खास है नहीं।
बस आपको ये ध्यान रखना है, ये जो क्रम है ना क्रम, एक तो कौन आया सबसे पहले अगर हम देखें तो हरिया कौन सा आया, फिर आया, फिर आया शिशुनाग, शिशुनाग वंश, शिशुनाग वंश, फिर आया नंद वंश, फिर आया आपका मौर्य वंश, फिर आया शुंग, शुंग वंश, और फिर आया कर्ण, फिर आया आपका सातवाहन। बस इतना ही काफ़ी है, इतना ही पूछता है, इससे आगे नहीं जाता है। तो यहीं इस वीडियो को समाप्त करते हैं, बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सभी के साथ हमारे सॉरी आप सभी को हमारे इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.